टिंकू, मंकू और एक भालू कृष्णपूर नाम के गाउ में टिंकू और मंकू नाम के दो बच्चे रहा करते थे वो दोनों अच्छे दोस्त थे वो स्कूल एक साथ जाया करते थे और पड़ाई भी साथी में करते थे टिंकु बहुत चालाग तो नहीं था, पर बहुत साहसी था, मंकु बहुत चालाग चतुर था, पर बहुत डर्पोक था एक दिन टिंकु ने कहा, सुन मंकु, आज हमारे दोस संतोष ने घर पे बुलाया है खेलने को तो भूल गया क्या, मंकु ने कहा, हाँ सच में भूल गया, पर उसका गाउं तो थोड़ा दूर है, उसके घर जाना है तो जंगल में से जाना पड़ेगा, सुना है वहाँ खूखार जानवर है, मुझे डर लगता है बाबा मैं नहीं आओंगा, तिंकु ने कहा, तू खामखा दरता है, सारे गाउवाले तो रोज जंगल में से आते ही आते रहते हैं, कुछ नहीं होगा, चल चलते हैं, चल छोड़ना, मैंने तो घर पर भी नहीं बताया, और अब जाएंगे भी तो आते आते शाम हो जाएगा, आज जाने दे, फिर कभी चलेंगे, सब कुछ घर पे बता रहता करना होगा क्या बोलता है टिंकु ने कहा ठीक है ठीक है चल चलते हैं वो दोनों जंगल में से जा रहे थे उस जंगल में खूखार जानवर रहते हैं ऐसा गाउवाले बोलते रहते थे इसलिए दोनों थोड़ा डर डर के ही जा रहे थे वो दोनों थोड़ी दूरी मंकु ने कहा, बाप रे, भालू, अगर हमें देख लेगा तो मार के खा जाएगा, अब हम क्या करें, डर मत, मुझे उस पेड़ पे चड़ने के लिए सहायता कर, मैं उपर जाता हूँ, फिर तुझे खीच लेता हूँ, इस तरह मंकु का सहायता करने से, टिंकु पेड़ पे घबराते हूए मंकु ने कहा, मुझे पेड़ चड़ना नहीं आता, जल्दी मुझे उपर खीच ले, वरना भालू मुझे खा जाएगा, टिंकु ने कहा, मेरी बात समझ में नहीं आ रही क्या, यहां बैटने का जगा नहीं है, जाके दूसरा पेड़ ढून और चड़ जा, इतने में वो भालू बहुत नजदिक आ गया था, अचानक से मंकु को कुछ याद आया, मरा हुआ चीज को भालू खाता नहीं, यह मंकु ने किसी को कहते हुए सुना था, मंकु फिर जमीन पर लेड़ गया, जैसे कि वो मर गया हो और उसने अपनी सास रोक ली, भालू मंकु तक पहुँच गया, फिर उसने मंकु के चक्कर लगाए, उसने मंकु के शरीर को सुंगा, उसे लगा वो मर गया है, फिर वो वहाँ से चला गया, तब मंकु आहिस्ते से उड़ बैठा, पेड़ पे बैठा टिंकु ने कहा, अरे वा, तु तो बहुत खुश किस्मत है, उस भालू ने तुझे खाया नहीं, चल, अब आजा, मुझे इस पेड़ पे से नीचे तो उतर, वैसे उस भालू ने तेरे कान में धीरे से बोला क्या बता, मंकु ने कहा, उसने कहा, तेरे जैसे दुश्ट से दोस्ती ना करू, तु अपनी बात से मुकर गया, आइंदा कभी मुझसे बात मत करना, तेरे जैसे लोगों के वज़े से दूसरों को खत्रा होता है, तुझे पेड़ से उतरने में मैं सहायता नहीं कर सकता, कूद स पसंद आई, नीली धूत्र लोम्डी, कई साल पहले एक बड़ी सी जंगल में सारे जानवर मिल जुलके रहा करते थे, उस जंगल में एक बड़ा धूत्र लोम्डी भी रहता था, एक दिन एक बंदर एक मास का टुकडा लेके जा रहा था, तो लोम्डी ने उसे रोक लिया ए रोक, हाथ में क्या है, मास का टुकडा, बंदर तो मास खाते नहीं, तू उसे लेके क्या करेगा, बोल, बंदर ने कहा सच कहा दोस्त, हम मास खाते नहीं, पर मुझे ये पड़ा हुआ मिला, ये मेरा दोस्त ने उले के लिए ले जा रहा हूँ, उसने भी कई बार मुझे फल खिलाए हैं, हम एक दूसरे के साथ देंगे तो अच्छा होगा ना, क्या बोलते हो, देख, ज्यादा चाला की मत कर, वो मास का टुकड़ा मुझे दे दे, तूने ज़्यादा बगबग की, तो मैं तुझे मार के खा लूँगा, समझा, बंदर बेचारा घबरा गया, उसने मास का टुकड़ा लोम्री की और फेका और भाग गया, एक दिल लोम्री को बहुत भूक लग रहा था, वो एक गाउं के पास पहुँच गया, जंगल में ढूनने पर भी खाने को कुछ भी नहीं मिल रहा है, शायद इस गाउं में ही मुझे खाने को कुछ मिल जाए, वो गाउं में खाना ढून रहा था, एक कुत्ते ने उसे देखा और जोर से चिल लाया, वो उसका पीछा करने लाया, लोम्र का डबबा उसके सर पे गिर गया, कुत्ते को वो दिखा नहीं, तो कुत्ता वहां से चला गया, फिर लोम्री अचानक आइने के सामने आया, तो उसने देखा कि वो नीला रंग में बदल चुका है, ये क्या, मैं तो पुरा नीला बन चुका हूँ, बड़ा मजा आ रहा है, क अरे बापरी, ये तो कोई नया प्रानी लगता है, भागो, सब भाग जाओ, भाग जाओ, भाग जाओ, लोम्री ने सोचा, अरे ये क्या, इतना बड़ा हाती, मुझे देखके भाग गया, मैं कोई भैंकर प्रानी की तरह दिखा होंगा इसे, उसके बाद वो थोड़ी दू भाग गये, वो मनमो जी की तरह चले जा रहा था, तो एक शेर ने उसे देखा, उसे देखते ही, शेर घबरा के जाडियों में छुपकिया, लोम्री शेर की तरह बड़ा, शेर ने कहा, अरे बापरे, आप मुझे कुछ मत कीजिए, आप जो बोलेंगे, मैं वो ही करूगा, म मुझे मत मारिये, मैं अपका पैर पढ़ता हूँ, लोम्री ने कहा, ठीक है ठीक है, तुम अभी जाओ और बबबर शेर राजा को ले आओ, साथ साथ बाकी सारे जानवरों को भी बुलाओ, तुम सबसे मुझे बात करना है, उसके बाद सारे जानवर उससे मिल ले आए, शे आप क्यों यहां आए हैं हमें बताइए, तब लोम्री ने कहा, तुम लोग डरो मत, मुझे तुम लोगों के पास उस भगवान ने भेजा है, भगवान जी ने मुझे बहुत बलशाली और बुद्धिमान बनाया है, इस जंगल में बबबर शेर का राज अच्छा नहीं चल लोम्री ने कहा, इतना ही नहीं, आच्छे बबर शेर मेरा प्रधान मंत्री और शेर मेरा सेनादी पती होगा, हाती मेरा अंगरक्षक होगा, वो बंदर मेरा सेवक होगा, पर जो लोम्री है, वो बहुत धूर्थ होते हैं, उनको जंगल से बाहर करो, मैं उन्हें देखना त शिकर करेंगे, पहले मुझे भोग चड़ाएंगे, फिर खुद खाएंगे। अगर कोई भूल चोख हुई तो किसी की खैर नहीं, अब जाओ, जाओ सब यहां से। उस दिन से सारे जानवर पहले लोमडी को भोग चड़ाते थे, फिर उनका खाना खुद खाते थे। कुछ दिन बाद बारिश का मौसम आया, बंदर लोमडी के सर पे छत्री पकड़ा हुआ था। कि जन्तुओं के तरह हम भी हैं सुक्षानती से रहे तो क्या मुश्किल है। तब बंदर ने कहा, क्यूंकि वो भी लोमडी है, इसलिए। दोस्त, बंदर ने कहा, हाँ, वो लोमडी है, इसलिए बाकी लोमडीों को जंगल से निकाल बाहर किया है, जब से वो आया है मुझे शंका था, इसके इलावा उसके आवाज को मैं अच्छी तरह से पेचानता हूँ, पर बाकी जानवरों को बताएंगे तो वो मानने वाले नह है, उससे चुटकरा पाने के लिए मेरे पास एक उपाय है, फिर उसने लोमडी के कान में कुछ कहा, दूसरे दिन जंतुओं के सभा में लोमडी ने कहा, ये क्या, तुम सब बहुत आलसी बन गए हो, तुम जो खाना ला रहे हो, मुझे पसंद नहीं है, ऐसा ही चलता आएगा समझे, अब जाओ, इतने में बिजली की कड़कडा हट के साथ जोर बारिश आने लगा, तुरंत लोमडी ने चिलाया, छत्री ला चत्री ला तुरंत ला, पर बंदर ने जानबुच के छत्री को दूर फेक दिया, बारिश में भीगने के बाद लोमडी का सारा उतर गया, ये देखके सारे जानवर अवाख हो गये, इतने में दूर से एक लोमडी ने आवाज लगाई, आओ, आओ, वो सुनते ही इस लोमडी ने भी, आओ, इस तरह दोनो, आओ, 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 अवाजे लगाते गए, तब शेर को गुसाया, हे दूत्र लोमडी, हमें उल्लू बनाके बगवान के नाम से डराता है, आओ, सारे मिलके इसको सबक सिखाते हैं, जैसे ही जानवर उसके तरफ लपके, लोमडी वहाँ से भगा, तो बच्चों, हमें खुद की त जहाने एक बड़ी सी जंगल में एक धूत्र लोमडी लहा करता था। एक दिन लोमडी खाने के खोज में जंगल में घूम रहा था। उसे जमीन पे पड़ा हुआ एक मांस का टुकड़ा दिखा। वो बहुत खुश हो के उस मांस के टुकड़े की और जा रहा था। इतने में एक कववा आके उस टुकड़े को उड़ा के ले गया। और एक पेड की टहनी पे जा बैठा। लोमडी को गुस्सा आया। तुम मेरा ही खाना उड़ा ले जाएगा। मेरी चतुराई से तो शेर भी डरता है। रुक अभी तुझे उल्लू बना के तेरे मूँसे मैं खाना चीनता हूँ। समझा बेटा। लोमडी पेड के नीचे आया और बोला। मेरे दोस्त तुम कितनी खुबसुरत हो जानती हो। पता है इस दुनिया में सबसे सुन्दर रंग कोन सा होता है। क दोस्त तुमारी गायकी के बारे में कई जानवर बाते कर रहे थे तो मैंने सुना। तुम तो बहुत अच्छी गाय का हो। तुमारे गायकी के सामने कोयल भी फीकी पढ़ जाती है। ऐसे कई लोगों ने कहा है। चलो मुझे तो आज एक गाना सुना ही दो, सुनने को फिर उसने कहा, आइने में कभी अपने शकल देखा है, पता है, रंगों में सबसे बुरा रंग होता है कववा काला, इतना भी नहीं जानते हो, तुम्हारा गाना तो बहरे भी सुनना पसंद नहीं करेंगे, तुम क्या खुद को कोयल समस्ते हो, किसी ने दो मीठे शब्द बो में अपने दोस्त सफेद कववे को बताया, फिर एक दिन वैसे ही लोमडी जंगल में घूम रहा था, उसे एक पेड़ पे सफेद कववा बैठा हुआ दिखा, उसके मूँ में एक मास का टुकड़ा था, लोमडी ने देखा, मेरे दोस्त, तुम कितने सुन्दर हो जानते हो आज तक मैंने कभी सफेद कववा नहीं देखा था, सारे रंगों में सबसे अच्छा रंग सफेद होता है, सफेद रंग के साथ पैदा हुए हो, तुम बहुत भाग्यशाली हो, जितने सुन्दर तुम दिखने में हो, तुम्हारी आवाज भी उतनी ही सुन्दर होगी, चल मेरे दोस्त, बस करो, बस करो, बहुत अच्छा गाना गाया है तुमने, उसने कहा, तब कवे ने कहा, अरे ये क्या मेरे दोस्त, पुरा गाना सुनने से पहले ही रोकने को कहा, ऐसा क्यों किया तुमने, तो लोम्डी ने कहा, अरे नहीं-नहीं, मेरा ये उद्देश नहीं थ चावल पका की नहीं ये जानने के लिए स्रिफ एक ही दाना काफी होता है। तुम्हारी आवास तो बहुत सुरिली है। तुमको तो जरूर नाच भी आता होगा। चलो, अब मुझे थोड़ा नाच के दिखाओ। तो कव्वे ने कहा, अरे नृत्य, वो तो मुझे बहुत अच्छी तरह से आती है। इस मास के टुकड़े के वज़े से मैं नाच नहीं पा रहा हूँ। रुको, मैं इस टुकड़े को खालू, फिर मैं तुम्हे नाच के दिखाता हूँ। फिर उसने मास के टुकड़े को खालिया और अपना नाच शुरू किया। उसके आवाज से लोमड़ी का सर फटा जा रहा था। तब पव्वे ने कहा, मैरे दोस्त, तुम सोचते हो कि इस दुनिया में तुम अकेले ही चालाख हो। दिमाग हर एक के पास होता है, उसे अच्छाई के लिए ही इस्तिमाल करना चाहिए। लोगों को धोका देने के लिए नहीं, कम से कम अब तो सुधर जाओ। ये कहके कववा वहां से उड़ गया। तो समझे बच्चों, कभी भी दिमाग का जोर किसी और को धोका देने के लिए नहीं लगाना चाहिए। बबबर्शेर और एक चालाख खरगोश की कहानी। एक बड़ी सी जंगल में एक बबबर्शेर रहा करता था। वो बबबर्शेर उस जंगल का राजा था। जब भूख लगती थी, बाकी जानवरों का शिकार करके खा जाता था। कभी कभी तो भूख ना लगने पर भी आपनी शौक मिटाने के लिए वो शिकार करता था। उसके हरकतों से बाकी सारे जानवर डड़े गुए थे। जंगल के सारे जानवरों ने मिलकर एक भर एक सभा रखी। लोमडी ने कहा, राजा जी आपको नमशकार, हम सारे जानवर आपसे कुछ पूछने आए हैं। तो शेर ने कहा, क्या पूछना चाहते हो, जल्दी पूछो। तब हाती ने कहा, शेर महाशय हम सारे जन्तों ने मिलकर एक प्रस्ता पारित किया है, आगे से आपको कश्ट करके शिकार करने की ज़रूरत नहीं है, हर रोज हम में से एक जानुवर आपके शिकार बनने खुद ही आ जाया करेंगे, तब शेर ने कहा, ठीन है पर तुम्हारी बात मांगने से महले मेरी भी कुछ शर्ते हैं, सुनो, सारे जानुवर शर्त क्या हो सकता है, ये सोचने लगे, तब शेर ने कहा, जानुवर चाहे कोई भी हो, पर सुबě सुबे आ ना होका, देल होने से मुझे गुजह गुशा आ जाएका, और अगर जानुवर छोढ़े ह वे तो कम से कम चार आने चाहिए। अगर वेरी बात नहीं मानोगे तो तुम सब को शिकार करके मार दूँगा। सारे जानवरों ने बबर शेर के शर्ते मानी और वहां से चले गए। इस थरह हर रोज एक जानवर बबर शेर का शिकार बनने चला आता था। एक दिन एक खर्गोष का बारी आया। वो बड़ा ही चाला खर्गोष था। उसने सोचा क्या किया जाए। इस शेर से कैसे चुटकर आपाया जाए। ये सोचते हुए वो जंगल में चल ले लेगा। शेर के गुफा की तरफ जाते हुए उस खर्गोष को जंगल में एक पु बहुत गुसा रहा था, पर खर्गोष कैरट खाते हुए पेड़ के नीचे अराम कर रहा था, इधर शेर को बहुत भूक लग रहा था, और वो गुस्से में दाहड रहा था, खर्गोष अराम से चलने लगा, और आहिस्ता आहिस्ता वो शेर के गुफा तक पहुँच गया, ख जाफ कीजिए बबरशेर जी, हम चार खरगोश आप के लिए निकले थे, पर, पर, बीच में एक, बीच रास्ते में, वो, वो, क्या हुआ था बीच रास्ते में, कुछ बताओगे भी कि नहीं, तब खरगोश ने कहा, बबरशेर जी, हम सुबे सुबे चार खरगोश आप के बस आने के लिए निकले थे, पर, बीच रास्ते में, एक बड़ा और सा शेर, आपसे भी बड़ा था, उसने, बाकी तीनों को खा लिया, मैं तो आपके आहर बन्ने, जान बचा के भागाया, तब शेर ने बड़े गुस खरगोश, शेर को उस कुए तक ले आया, बापा शेर जी, मैंने जी शेर के बारे में बताया, वो यहीं अंदर है, जब शेर ने कुए में छाक के देखा, तो पानी में उसे खुद का चेहरा दिखाई दिया, उसे लगा ये तो दूसरा शेर है, और उसने चोर से दाहर, कु खरगोश की चतुराई से सारे जानवर बहुत खुश हुए, उन्होंने उसे शाबाशी दि, तो बच्चों समझ गए, शारिलिक शक्ती से दिमागी शक्ती जारा प्रयोक्षाली होती है, ये कहानी है सोने के अंडे देने वाले एक बतक की, कृष्णपुरव नाम के एक छो रोज वो जंगल में लकडिया काटने जाता था, लकडिया बेच की जो थोड़े पैसे उसको मिलते थे, उससे वो अपना परिवार चलाता था, एक दिन जब वो जंगल जा रहा था, उसे एक शेर दिखा, शेर का पैर दो पत्थरों के बीच फसा हुआ था, वो हिल नहीं प गया और उसने उस देवी को प्रणाम किया, तो देवी बोली, वस मुझे एक रिशी ने श्राफ दिया था, जिसकी कारण मैं एक शेर में बदल गई थी, उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई हिम्मत वाला आदमी आकर मेरी रक्षा करेगा, तो मैं श्राफ मुक्त हो पर हर कोई मुझसे डर कर भाग जाते थे, मैं तुम्हारा आभारी हूं कि तुमने मुझे हिम्मत से श्राफ मुक्त किया, फिर देवी ने एक बतक प्रकट करके रामया को दिया, ये कोई साधारन बतक नहीं है, ये सोने के अंड़े देती है, पर ये हर दिन एक ही अंड़ा देता था और रामया उसे शहर ले जाकर बेचाता था, बहुत जल्द वो एक अमीर आद्मी बन गया, उसने एक नई घर बनाई और जंगल जाना छोड़ दिया, अब वो एक आलसी आद्मी बन चुका था, जैसे जैसे उसकी अमीरी बढ़ी, उसके कुछ दोस्त भी बढ़ अब वो शराब पीता था और जुआ भी खेलने लगा था, उसकी पत्नी ने उसे बहुत रोकने की कोशिश की, पर उसने पत्नी की एक ना मानी, एक दिन उसने अपने पत्नी से कहा, ये बहुत दुरभाग्य की बात है, कि वो बतक दिन में सिर्फ एक ही सोने का अंडा देता हर रोज एक अंडा बेचके मुझे जो पैसा मिलता है, वो पैसे मुझे कम पड़ते हैं, उसकी पत्नी ने कहा, तुम्हें पता भी है हमें पैसों की कमी क्यों हो रही है, तुम्हारी इन बुरी आदतों की वज़ह से, वैसे भी लालच बुरी बला है, अब तो सुधर जाओ और परिवार का खयाल करो से रामया की पत्नी की नेंद तूटी, और उसने रामया से कहा, हे भगवान, ये तुमने क्या किया, तुम इतनी लालची हो गए कि तुमने उस बतक को मार डाला, वो रोज एक सोने का अंडा देती थी, अब हमारा गुजारा कैसे होगा, तब रामया को अपनी गलती का हैसा रामया और सीतम्मा नाम के पति-पत्नी राहा करते थे, उनका एक बेटा था जिसका नाम राजेंद्रा था, रामया को भगवान पे बहुत भरोसा था, हर रोज भगवान का पूजा किया करता था, राजेंद्र भी अपने पिता के तरह रोज पूजा अर्चना किया करता थ एक दिन राजेंद्रा ने पूछा, पिता जी हम रोज भगवान का पूजा करते हैं ना, उससे हमें क्या फल मिलेगा, बताईए, तब रामया ने कहा, रोज भगवान को पूजने से वो हमारी जिंदगी सवा रेंगे, हर विपदा से वो हमारी रक्षा करेंगे, इसलिए हर ए कल के, भगवान मैं कितना भी पड़ो मुझे समझ में नहीं आता है, अभी आप ही के भरोसे में परिक्षा लिखूंगा, मुझे पास करा ना आपका जिंद्मा, ये कहकर वो सो गया, दूसरे दिन सुबह, छोटु एक ट्रोफी लेके वहां से जा रहा था, ये देखकर, ये वहां से चला गया, राजिंद्र ने कहा, भगवान मुझे भी दौड की प्रतियोगता में जिता दीजिये, एक दिन रामया ने राजिंद्रा से कहा, राजिंद्रा मुझे बुखार हुआ है, क्या तुम बाजु के गाउं में चावल पहुचा दोगे, साफधन से जाके आन ठीक है पापा, राजिंद्रा ने कहा, राजिंद्रा चावल लादा हुआ बैल गाड़ी लेके निकल पड़ा, एक सुनसान रास्ते से जा रहा था, अचानक बिजली की गड़गडा हट के साथ बारिश राजिंद्र ने कहा, ए भगवान ये क्या, इस बारिश में मैं कैसे इतने में गाड़ी का एक चक्का की चड़ में फस गया, दोनों बैल ने बहुत कोशिश की पर चक्का निकला नहीं, राजिंद्रा अरे बाप रे, अब मैं क्या करूँ, अंधेरा होने को है, इस सुनसान जगे पे अकेला रहूंगा, तो कोई जानवर मुझे जरूर खा ले स्वामी जी ने पूछा, क्या हुआ बेटा, क्यूं रो रहे हो, क्यूं एसे चिला रहे हो, बताओ मुझसे, राजिंद्रा ने कहा, मेरा गाड़ी का चक्का फस गया है स्वामी जी, मैं अब घर कैसे जाओं, इसलिए रो रहा हूं, और भगवान से प्रार्थना कर रहा हू स्वामी जी ने हसके कहा, देखो बेटा, हर बात के लिए भगवान को बुलाणा ठीक नहीं, पहले हमें हमारा प्रयत्न कर लेना चाहिए, फिर भगवान भरो से, तुमने तो गाड़ी का चक्के को धक्का तक नहीं मारा, आओ, गाड़ी के चक्के को धक्का मारो, फिर भी ना हो तब भगवान भरोसे। राजेंद्रा ने गाड़ी के चक्के को पूरी शक्ती से ढखेला। तब गाड़ी की चड़ में से निकला। स्वामी जी ने कहा, देखो बेटा, तुम गाड़ी के चक्के को ढखेल सकते थे, पर ढखेला नही। भगवान के भरोसे तब ही छोड़ते हैं, जब हमारे सारे प्रयत्न विपल होते हैं। नसीब में जो लिखा होता है, वही मिलता है। उसी में हमें त्रिप्त होना चाहिए। समझे। राजिंद्र ने कहा, समझ गया स्वामी, आहिंदा से मैं प्रयत्न करने के बाद ही भगवान से मदद मागूगा। ये कहकर वो वहाँ से चला गया। तो बच्चों, हमें परिक्षा में खेल कुद में अगर सफलता चाहिए, तो पहले हमें प्रयत्न करना चाहिए। हर काम क उसकी आमदानी बहुत कम होती थी। उसका बेटा रवी काम में उसका हाथ बटाया करता था। एक दिन एक महाजन उसका घर आके बोला, अरे भई, उधार लिए दो साल हो गया, तुम तो ब्याज भी नहीं भर रहे हो, एक और मैने का मौका देता हूँ, मेरे सौ सौने के सि कोशिश करनी होगी, अपना घर बचाना ही पड़ेगा। एक दिन एक चोर मंदिर में से सोने का घंटा चुरा कर भागने लगा। कुछ सैनिक ने ये देख लिया और उसके पीछे लग गया, उन्होंने चिलाया, चोर चोर पकड़ो पकड़ो। चोर भागते हुए जंगल म और भागा। सिपाई भी शेर को देखके, अरे बापरे शेर, ये कहके भागके। नीचे पड़ा हुआ घंटे को एक बंदर उठा के ले गया। कुछ दिर बार सिपाई लोट आये, उन्होंने घंटे के लिए खोजा, घंटा नहीं मिला, तो वो वापस चले गया। राजस इधर जंगल में बंदर उस घंटे के साथ खेलने लगे, वो रात को भी उस घंटे को बजाने लगे और खेलने लगे। इस तरह हर रोज, जैसे ही रात होता था, बंदर घंटा बजाते थे और खेलते थे। उनके आवाज से गाउवाले डर जाते थे। कुछ दिन बाद एक गावाले ने कहा जंगल में इसे घंटे की आवाज क्यों आती है? रात को तो बहुत ज़ादा आती है दूसरे ने कहा हाँ हाँ लगता तो है कि वो हमारे मंदिर के घंटे की आवाज है जो चोर मर गया था शायद वो ही भूत बन गया है और घंटे की आवाज करता है पर अगर वो भूत है तो हमारे गाव पे से इस भूत का साया को हम हटाए कैसे? उन लोगों की बाते रवी बहुत ध्यान से सुन रहा था दूसरे दिन जब रवी खेल रहा था तो उसे घंटे की आवाज सुनाई दि उसने मुड के देखा तो पेड़ पे घंटे के साथ खेलते हुए बंदर उसे दिखे इधर राजसबा में गाव वालों ने राजाजी के साथ भेट की महराज वो चोर मर के भूत बन गया है हर रोज घंटा बजाता है और हमें डराता है हम तो जंगल की और जाना ही छोड़ दिये आप ही रक्षा कीजिए महराज उन लोगों ने कहा तो महराज ने कहा हाँ ये बात हम तक भी पहुँची है तुम लोग दरो मत हर समस्या का एक हल होता है अगर कोई हिम्मत वाला उस जंगल में जाए और घंटे को ले आए उसको मैं एक लाक स्वर्न मुद्राई नाम में दूँगा रवी ने कहा महराज अगर आप अनुमती दे उस घंटे को लाने मैं जंगल में जाऊंगा ये मत सोचिये मैं छोटा बच्चा हूँ उस घंटे को कैसे लाना है मुझे पता है कृपा करके मुझे अनुमती दीजिये महराज महराज ने कहा ठीक है जाओ रवी पर सावधान भूतों के साथ सौधा करना खत्रे से खाली नहीं दूसरे दिन रवी अलग-अलग किसम के फल लेके जंगल पहुँच गया बंदर घंटे के साथ खेल रहे थे उन्होंने रवी को देखा रवी ने फलों की टोकरी बंदरों के तरफ किया फिर उसमें से एक केला लेके खुद खा गया ये देखकर सारे बंदर पेड़ पे से कुद कर नीचे आ गये रवी एक-एक फल निकाल कर दूर फेकने लगा बंदर घंटे को वही पटक के फल खाने को भागे बंदर फल खाने लगे रवी ने घंटा उठाया और वहां से चला गया राजा ने कहा सभाश रवी तुम तो बहुत बहादुर निकले ये लो तुमारा पुरसकार तुमारे पिता जी को भी आज से मैं मेरे यहां नौकरी पे रखता हूँ आगे से अगर कोई तकलिफ हो तो सिधा मुझ से आके मिलना समझे ये लो रवी के पिता जी ने उन पैसों से अपनी उधार चुकाई उस दिन से घंटा बजना बंध हो गया था और गाउं वाले बहुत खुश थे तो बच्चों इस कथा की सच्चाई ये निकलती है हर छोटी बात पे डरना नहीं चाहिए बुद्धि मत्ता और हिम्मत हो तो कोई भी परिस्तिती से हम बहार निकल सकते हैं समझ गये?